सो गाइस तो कैसी है मेरी लेजी पब्लिक?
तो आज वीडियो का टॉपिक है कि एक नॉर्मल वीडियो को एचडी वीडियो में कैसे बनाएँ।
तो चलो शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आप लोगों को कैप कट ओपन कर लेना है। कैप कट ओपन करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट में चले जाना है, उसमें अपनी वीडियो को ले लेना है। तो चलो हमने भी अपनी वीडियो को ले लिया है। उसके बाद आप लोगों को चले जाना है एडजस्ट ऑप्शन में। एडजस्ट ऑप्शन में जाने के बाद आप ब्राइटनेस कंट्रोल और जो हाईलाइट्स है वो आप लोगों को कम ज़्यादा कर लेना है अपनी वीडियो के अनुसार। तो चलो जल्दी से हम भी अपनी वीडियो को एडजस्ट कर लेते हैं।
और जब तक हम लोग अपनी वीडियो को एडजस्ट करना है तब तक भाई आप लोग वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना ओपिनियन comment में ज़रूर बताना।
ओके।
तो चलो हमने अपनी वीडियो को एडजस्ट कर लिया है। एडजस्ट करने के बाद भाई जहाँ तक वीडियो है वहाँ तक एडजस्ट ऑप्शन को ले जाते हैं। फिर एक बार हमें एडजस्ट ऑप्शन में दोबारा जाना पड़ेगा क्योंकि भाई एक काम अपना बाकी रह गया। तो हमें अपनी वीडियो को करना पड़ेगा ग्राफिक्स। इसमें क्या करना पड़ता है, अपनी वीडियो में जो कलर है उसको ऊपर नीचे करना पड़ता है। जैसे मैंने करा हूँ वही सेम टू सेम आप लोगों को भी ऐसे करना। हर वीडियो में अगर आपको एच करना है तो आप लोगों को ऐसा ही करना पड़ेगा। और हाँ भाई इस ऑप्शन को भाई ध्यान से करना, अगर आपका कलर कहीं ऊपर नीचे हुआ तो आपकी पूरी वीडियो बिगड़ सकती है। फिर आप बोलोगे भाई तू अच्छी से बताता नहीं कि तेरी वीडियो तो एच डी मगर हमारी वीडियो एच डी क्यों नहीं दिखाई दे रही है। तो इस ऑप्शन को आपको एडजस्ट करने के बाद आप लोगों को आ जाना है अपने इफेक्ट में। इफेक्ट में आने के बाद आप लोगों को करना क्या है कि ब्लर जो इफेक्ट होता है उसको आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसमें ब्लर इफेक्ट का पूरा जहाँ तक आपकी वीडियो वहाँ तक आपको ले जाना है। उसके बाद आप लोगों को सिंपल क्या करना है, एक्सपोर्ट कर लेना है, सेव कर लेना है वीडियो को। और हाँ भाई लोग, अगर आप लोग वीडियो को सेव कर रहे हो तो भाई पूरी एचडी में सेव करना है, इससे आपका ये फ़ायदा होगा आपकी वीडियो और अच्छी दिखाई देगी। और एक बात और बोलना था आप लोगों से, अगर आपके कैप कट में अभी तक न्यू फीचर नहीं आया है, न्यू अपडेट नहीं आया है तो भाई comment में जरूर बता देना, मैं इस पर एक वीडियो जरूर बता दूंगा। तो चलो हमारी भी वीडियो सेव हो चुकी है। सेव होने के बाद आप लोगों को सिंपल फिर से अपनी वीडियो में चले जाना है। उसके बाद आप लोग को जो एडजस्ट है दोनों ऑप्शन को डिलीट कर देना है। फिर उसके बाद आप लोगों को इफेक्ट में चले जाना है। इफेक्ट में जाने के बाद आप लोगों को ब्लर इफेक्ट को डिलीट कर देना है। और ये सब करने के बाद आपने जो वीडियो को सेव करे हो सिंपल आपको ओवरलेस में चले जाना है और इस वीडियो को ले लेना है। तो जो वीडियो को मैंने सेव करा है वो वीडियो मैं जल्दी से ले लेता हूँ। वीडियो को लेने के बाद जो पहली वाली वीडियो रहेगी उसको दूसरी वाली वीडियो के साथ सही से एडजस्ट कर लेना है। वीडियो को एडजस्ट करने के बाद आप लोग को सिंपल स्प्लाइन ऑप्शन में चले जाना है। स्प्लाइन ऑप्शन में जाने के बाद आप लोगों को ब्राउन ऑप्शन को दबा देना है। जो आपने पाँच मिनट तक भाई कड़ी मेहनत करी है वो आपका फल धीरे धीरे मिलने लगेगा। फिर से आपको एक बार ओवरलेस में चले जाना। ओवरलेस में जाने के बाद आपको वहाँ पे स्टॉक वीडियो लिखी होगी, वहाँ पे आप लोगों को दबा देना है। दबाने के बाद आप लोगों को जो वहाँ पे वाइट तरह की इमेज रहेगी उसको ले लेना है। लेने के बाद आप लोगों को आ जाना है। आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, फिर से स्प्लाइन ऑप्शन में चले जाना है। स्प्लाइन ऑप्शन में जाने के बाद आप लोगों को ओवरलेस में क्लिक कर देना है और जो आपका ओवरलेस रहेगा आप उसको कम ज़्यादा ऊपर नीचे बढ़ा सकते हो जैसी आपकी वीडियो होगी। और फिर उसके बाद आपको आ जाना है एडजस्ट ऑप्शन में। एडजस्ट ऑप्शन में आने के बाद कंट्रोल, शार्पनेस, ब्राइटनेस अगर आपको कम ज़्यादा करना है तो आप लोग कर सकते हो। और ये सब करने के बाद आपको कर लेना है सिंपल अपनी वीडियो को सेव। और हाँ, जैसे मैंने आपको अपनी वीडियो में बताया है कि वीडियो को कैसे एचडी करते हैं, अगर आपकी वीडियो ऐसी बनी है तो भाई comment में ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।
ठीक है, समझ गया।